गाइस, बीते हुए कल को और आने वाले कल को इंग्लिश में क्या वर्ड है? मैं कोई फिलॉसफी की बातें नहीं कर रहा हूँ। इनफैक्ट यह सवाल मैं इंग्लिश के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पूछ रहा हूँ। खैर, ये तो आपको पता ही होगा कि बीते हुए कल को यस्टरडे और आने वाले कल को टुमारो कहा जाता है। लेकिन अगर मैं आपसे यह सवाल पूछूं कि कल के बाद जो दिन आएगा, कल के बाद जो दिन आएगा उसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो आप लोग क्या जवाब देंगे? ज़्यादातर लोगों का जवाब होगा डे आफ्टर टुमारो, क्योंकि ज़्यादातर लोग यही वर्ड इस्तेमाल करते हैं। तो गाइस, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इंग्लिश में इसके लिए भी एक प्रॉपर वर्ड है जो कि है ओवर मोरो। ओवर मोरो, जैसे कल को हम टुमारो कहते हैं, वैसे ही कल के बाद आने वाले कल को ओवर मोरो कहते हैं। तो गाइज, यह Interesting facts आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और ऐसे ही Interesting facts के लिए आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.